So hello everyone, good evening, welcome to my channel. आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो एंड तक बने रहिएगा। आज का टॉपिक अपना है cement question फॉर interview. अगर आप किसी cement इंडस्ट्री में जाना चाहते हैं या फिर किसी कंस्ट्रक्शन कंपनी में जाना चाहते हैं तो आपको cement का ऐसा question जो interview में पूछा जाता है वो जानना बहुत ज़रूरी है। तो सबसे फर्स्ट question जो पड़ता है interview का वो होता है व्हाट इज़ cement, cement क्या है। तो cement बेसिकली बहुत अलग अलग डिफिनेशन है cement का। तो cement का हम जो, जैसे हम जो पढ़े हैं उसका डिफिनेशन है it is a artificial building material use for the importing building property in construction work. ठीक है, ये क्या है कि एक बाइंडिंग प्रॉपर्टी है और ये आर्टिफिशियल मटेरियल है जो यूज होता है कंस्ट्रक्शन वर्क में। ठीक है, इसको जो डेवलप किए थे, जो खोज किए थे, जोसेफ एस्पडिन द्वारा खोज किया गया था 1824 से 25 के बीच में। पोर्टलैंड जगह का नाम है जो इंग्लैंड में पड़ता है। ये सबसे इंपॉर्टेंट question है कि cement कहाँ पे खोज हुआ था, किसने खोज किया था, तो जोसेफ एस्पडिन ने किए थे, 1824 से 25 के बीच में किए थे और पोर्टलैंड जगह में किए थे। पोर्टलैंड जो है इंग्लैंड में पड़ता है। ठीक है, सो नेक्स्ट question आता है कि टाइप्स ऑफ cement. जो हम ये जो लिए ना cement के जो टाइप्स लिए ये जो है एकदम टॉप फाइव के है, टॉप फाइव सिक्स, ये जैसे सिक्स हम लिए तो ये एकदम जो यूज होते हैं वाइडली यूज ज़्यादातर यही होते हैं। ठीक है, तो ऑर्डिनरी पोर्टलैंड cement है जो आई एस कोड है, ये जरूर याद रखिएगा, आई एस कोड इसके है। आई एस कोड याद करेंगे तो इससे क्या होगा कि कभी कभी question पूछ देगा I S code, I S code two six nine nineteen eighty nine, इसकी किस cement का ये कोड है ये, तो इससे भी question पूछा जाता है। तो ऑर्डिनरी पोर्टलैंड cement हो गया, रैपिड हार्डनिंग cement हो गया, पोर्टलैंड पोजोलाना cement हो गया, पोर्टलैंड स्लैग cement हो गया, लो हीट पोर्टलैंड cement हो गया और एक सल्फेट रेजिस्टिंग cement. ये ज़्यादातर cement तो होते हैं पंद्रह टाइप के, लेकिन ये ज़्यादातर यही यूज होते हैं कंस्ट्रक्शन वर्क में। ठीक है, अब ग्रेड कितने होते हैं cement में, तो देखिए ग्रेड हमारे कितने होते हैं, तीन ग्रेड होते हैं, thirty three grade, forty three grade and fifty three grade. अब नंबर पूछ देगा कि नंबर क्या इंडिकेट करता है आपका ग्रेड में, तो नंबर इंडिकेट करता है आपका characteristics compressive strength newton M M पर newton per M M square after the twenty eight days. ये मतलब कि आपका जो नंबर होता है वो आपका क्या इंडिकेट करता है, कंप्रेसिव स्ट्रेंथ इंडिकेट करता है cement का आफ्टर द ट्वेंटी एट डेज। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अगला आता है आपका what is I S T and F S T. I S T मतलब initial setting time, F S T मतलब फाइनल सेटिंग टाइम। तो आपका इनिशियल सेटिंग टाइम क्या होता है, थर्टी मिनट होता है, और फाइनल सेटिंग टाइम जो होता है सिक्सटी मिनट होता है। ठीक है, ये, ये भी question पूछता है। अब आता है सबसे इंपॉर्टेंट question जो है, ये पूछता है कि father of civil engineering, father of civil engineering John Stamens करके ये फादर ऑफ civil इंजीनियरिंग है। और what is the cement use in the railway track and sleeper, railway track पे कौन सा cement. फिफ्थ question जो अपना है ये है आपका father of civil engineering. Father of civil engineering कौन है आपके, तो जॉन स्मीटन करके हैं, ये अपने फादर ऑफ civil इंजीनियरिंग है। तो नेक्स्ट question अपना सिक्स question पूछता है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है कि पूछेंगे कि रेलवे ट्रैक पे कौन सा cement यूज होता है, मतलब which cement use in a railway track. ठीक है, तो वो आपका है I, I R S T forty cement. ठीक है, ये यूज होता है। तो ये अपने सिक्स question हो गए। नेक्स्ट question अपने आते हैं सेवेंथ question.
Identify the cement name with the I S code. जो आपको हम बोले थे ना कि cement को, अ, cement के आई एस कोड दे देंगे और उससे भी आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। तो जो हम अपने टाइप्स में, अ, टाइप्स में बताए थे, तो उसमें अपना जो है I S code four double five nineteen eighty nine, ये पोर्टलैंड स्लैग cement का आई एस कोड है, ठीक है। ये आप कोई भी cement याद करें, जितना भी cement है सबका cement के नाम के साथ साथ आई एस कोड भी याद रखना चाहिए, क्योंकि वो आपके एग्जाम में भी पूछता है और आपके interview में भी पूछता है। ये सबसे इंपॉर्टेंट है। अब ये question पूछा गया था हमारे में, हमारे interview में पूछा गया था, सबसे इंपॉर्टेंट question ये, क्योंकि ये ओपीसी दे दिया है, identify the grade of cement with the I S code two six nine nineteen eighty nine. तो ये आपका ओपीसी, ओपीसी cement का 33 ग्रेड का ये कोड है, 33 ग्रेड का, ये ध्यान देना आपको, क्योंकि ओपीसी का 3 ग्रेड जो आते हैं 33, अ, 43, 53, ये आपके 33 ग्रेड का ये कोड है। हर कोड का अलग अलग इसका, हर ग्रेड का अलग अलग कोड है इसका, ठीक है ना। तो नेक्स्ट question जो आता है ninth, what is the name of apparatus to find out the specific gravity of cement. Specific gravity find out करने के लिए क्या अपरेटस का नाम है जो यूज़ करते थे, इसका नाम है ली चैटर्स, ठीक है। ये आपका स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ cement यू इसको फाइंड आउट करता है, ठीक है। टेंथ question अपना आता है कि which test of cement to find the I S T, F S T, strength and soundness. कौन सा ऐसा टेस्ट का नाम है जो आपका, अ, initial setting time, final setting time, strength और साउंडनेस टेस्ट करता है cement का, तो आपका है स्टैंडर्ड कंसिस्टेंसी टेस्ट, ठीक है। नाउ द इलेवेंथ question आता है अपना proportion of pozzolana in PPC. ये पीपीसी में आपका पोजोलोना के, अ, परसेंटेज कितना होते हैं, तो 15 से 35% का आपका वेरी करता है। फ्लाई एश जो पोजोलोना जो होता है वो आपका 50 से 35, अ, 15 से 35% आपका होता है, ठीक है। इलेवेंथ question आता है name of test, name, uh, name type of test of cement. Cement के कौन कौन सा टेस्ट हैं, ये तो अपना दो है, फील्ड टेस्ट और आपका लैब टेस्ट, ठीक है। नाउ द नेक्स्ट question आता है what is the I S T, F S T of the quick setting cement. Quick setting cement का आपका इनिशियल सेटिंग टाइम और फाइनल सेटिंग टाइम क्या होता है, तो आपका इनिशियल सेटिंग टाइम होता है 5 मिनट और फाइनल सेटिंग टाइम होता है आपका 30 मिनट, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट question आता है आपका, अ, 14 number, what is the size of mould for the test of cement. Cement को टेस्ट करने के लिए जो मोल्ड बनाते हैं उसका साइज क्या होना चाहिए, तो वो होता है आपका 70.6 M M into 70.6 M M होता है, ठीक है। द 15 question आता है, सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि how much limestone is use in the manufacturing, cement manufacturing. Cement manufacturing के टाइम में आपका लाइम स्टोन कितना यूज होता है, तो आपका 75% यूज होता है, ठीक है। 75% आपका लाइम स्टोन यूज होता है during the manufacturing of cement, ठीक है। अब नेक्स्ट question आता है आपका, आ, स्पेसिफिकेशन ऑफ cement, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। यह आपको interview के पॉइंट ऑफ व्यू से प्लस एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये पहला इसमें आता है स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ cement, ये यूनिट लेस होता है, 3.15 होता है। Mass specific gravity of cement 1.5 होता है। मास बोलिए फिर वेट बोलिए, mass, uh, weight of one bag of cement 50 K G होता है। Volume of one bag cement 34.7 litre होता है। डेंसिटी ऑफ cement 1450 के जी, चौदह सौ चालीस के जी पर मीटर क्यूब होता है। Size of cement bag, cement bag जो बनता है, जो बैग रहता है cement का, उसका साइज क्या होता है, 0.3 मीटर स्क्वायर इंटू 0.18 मीटर होता है, ठीक है। ये स्क्वायर है, ठीक है, ये स्क्वायर है। और water required for the 50 K G cement bag, आपके 50 के जी cement बैग में कितना वाटर रिक्वायर्ड होता है, तो आपका 20 टू 34 लीटर आपका रिक्वायर्ड होता है। 50 के जी जो बैग यूज होता है उसमें 20 से 34 लीटर के बीच में यूज होता है, ठीक है। Temperature of cement during the manufacturing, जो मैन्युफैक्चरिंग होता है cement उसका टेम्परेचर कितना होता है, तो 1400 से 1500 सेल्सियस होता है, ठीक है। अब आता है आपका कंस्टिट्यूएंट्स ऑफ द cement, मतलब आपका जो, अ, इंग्रेडिएंट है cement का, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी पूछा जाता है। लाइम का, सिलिका का कितना परसेंटेज होता है, तो लाइम का 62 से 67% के बीच में होता है, और आपका सिलिका का 17 टू 25% होता है। एल्यूमिना का आपका जो होता है 3 से 8% होता है, और कैल्शियम का जो होता है आपका कैल्शियम सल्फेट का 3 से 4%, और आयरन ऑक्साइड का जो होता है 3 टू 4%, मैग्नीशिया का जो होता है zero point one percent, zero point one two three percent, sulphur का जो होता है zero point three to zero point three होता है, वन, वन टू थ्री परसेंट होता है, ठीक है। तो बेसिकली हम इस पे अब नेक्स्ट वीडियो ये बनाएंगे कि आपका लाइम, सिलिका, एल्यूमिना ये सब का रोल क्या होता है cement में और क्या इनका, अ, रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है cement में, जो क्या ये देते हैं ये, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो ये होता है। So thanks for the watching guys. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिए, सपोर्ट करते रहिए। So thank you so much.